Jeevan Utsah news की आज दिन भर की 10 बड़ी खबरों में आपका स्वागत है।
हिमाचल सरकार ने केंद्र से मांगी कोविशील्ड की 10 लाख डोज। हिमाचल सरकार ने केंद्र से कोविशील्ड की 10 लाख और कॉर्बेवैक्स की 1 लाख डोज मांगी है। वर्तमान में स्वास्थ्य विभाग के पास कोवैक्सीन की महज तेरह हजार डोज बची है। विभाग का दावा है कि विनिर्माता ने हिमाचल सरकार को कोविशील्ड की दस हजार डोज की पहली खेप शीघ्र देने की बात कही है। हिमाचल में लाखों लोगों को बूस्टर डोज लगाई जानी है, इसके चलते कोविशील्ड वैक्सीन की मांग की गई है। बायोमेट्रिक मशीनों की खरीद में गड़बड़ी की तो नपेंगे स्कूल प्रभारी, शिक्षा निदेशालय ने दिए निर्देश। बायोमेट्रिक मशीनों की खरीद में गड़बड़ी करने वाले स्कूल प्रभारियों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। निर्धारित रेट से अधिक मूल्य की मशीन खरीदने की शिक्षा निदेशालय में शिकायतें पहुंची है। ऐसे में शिक्षा निदेशालय ने इलेक्ट्रॉनिक्स कॉरपोरेशन के माध्यम से बायोमेट्रिक मशीनों की खरीद करने के निर्देश जारी किए हैं। सभी स्कूल प्रभारियों को जल्द पुरानी मशीनों को दुरुस्त करवाने और जहां मशीनें नहीं लगी है वहां के लिए नई खरीद करने को कहा गया है। हिमाचल में विकास कार्यों के लिए पचास हजार और सीमेंट बोरियों की आपूर्ति शुरू। हिमाचल प्रदेश के विकास कार्यों के लिए पचास हजार और सीमेंट बोरियों की आपूर्ति शुरू हो गई है। इससे पहले खाद्य आपूर्ति निगम ने अल्ट्राटेक कंपनी को एक लाख बीस हजार सीमेंट की बोरियों का ऑर्डर दिया था। ये सीमेंट विकास कार्यों में इस्तेमाल कर दिया गया। अब दूसरे ऑर्डर की सप्लाई आनी शुरू हो गई है। दफ्तर बंद करने के एक और फैसले को हिमाचल हाईकोर्ट में चुनौती। हिमाचल प्रदेश की सुखविंदर सिंह सुक्खू सरकार की ओर से दफ्तर बंद करने के एक और फैसले को हाईकोर्ट में चुनौती दी गई है। भाजपा विधायक विक्रम सिंह ने बिना कैबिनेट के लिए गए फैसलों के खिलाफ याचिका दायर की है। उन्होंने याचिका में आरोप लगाया कि बिना कैबिनेट बनाए ही पूर्व कैबिनेट के फैसलों को रद्द किया जा रहा है। सरकार की ओर से जारी प्रशासनिक आदेशों से कैबिनेट के फैसलों को निरस्त करना गैर कानूनी है। सांसद प्रतिभा सिंह से mid day meal worker union ने वेतन बढ़ाने की लगाई गुहार। Mid day meal worker union आज सांसद प्रतिभा सिंह से अपनी मांगों को लेकर मिले। प्रदेश में mid day meal worker union की प्रांत सचिव हिमी देवी का कहना है कि हम काफी समय से अपने हकों की लड़ाई लड़ रहे हैं। केंद्र सरकार से किसी भी तरह की सहायता नहीं मिल रही। कर्मचारी वर्ग में सबसे गरीब हम हैं। सरकार ना तो हमारा मानदेय बढ़ा रही है और ना ही वेतन टाइम से दे रही है। नाहन की दो छात्राओं का राष्ट्रीय स्तरीय चिल्ड्रन साइंस कांग्रेस के लिए हुआ चयन। प्रदेश के मंडी जिले में तीसवीं राज्य स्तरीय चिल्ड्रन साइंस कॉलेज कांग्रेस का आयोजन हुआ था, जिसमें नाहन के वी एन स्कूल की एनम और जसमीत के प्रोजेक्ट राष्ट्रीय स्तरीय प्रतियोगिता के लिए चयनित हुए हैं। स्कूल की छात्रा एनम ने लंपी स्किन डिजीज पर प्रोजेक्ट तैयार किया था। वहीं छात्रा जसमीत कौर ने वाटर पॉल्यूशन पर बोर्ड प्रोजेक्ट तैयार किया था। इन दोनों छात्राओं के प्रोजेक्ट को राज्य स्तर पर सराहा गया और इसका चयन राष्ट्रीय स्तर के लिए हुआ है।
शिमला के गेयटी थिएटर में लगी सात दिवसीय प्रदर्शनी। शिमला के गेयटी थिएटर में आज एक कपड़ों की प्रदर्शनी का आयोजन किया गया, जिसमें जिला कुल्लू, मंडी, कांगड़ा, सिरमौर के कई प्रकार के कपड़ों के उत्पाद देखने को मिले। इस प्रदर्शनी में कुल्लू की शॉल, टोपी, सदरी मुख्य आकर्षण का केंद्र रहा। प्रदर्शनी में बुनकरों को अच्छी खासी कमाई हो रही है। इस तरह की प्रदर्शनी से हिमाचली संस्कृति को बढ़ावा मिलेगा और रोजगार के साधन भी बढ़ेंगे। हिमाचल विधानसभा शीतकालीन सत्र का अंतिम दिन भी चढ़ा हंगामे की भेंट। राज्यपाल के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव के दौरान सदन में विपक्ष ने खूब हंगामा किया। विपक्ष ने आरोप लगाया कि उन्हें बोलने के लिए समय नहीं दिया जा रहा है, जबकि सत्ता पक्ष के विधायक अपनी मनमर्जी कर रहे हैं। विधानसभा अध्यक्ष पर नियमों की अवहेलना करते हुए विपक्ष की आवाज दबाने के आरोप लगाते हुए सदन की कार्रवाई से वॉकआउट कर दिया। विशेष मुख्य सचिव बहुउद्देशीय परियोजना एवं ऊर्जा हिमाचल प्रदेश का नाहन दौरा। रेणुका डैम के कार्य को लेकर आज नाहन में विशेष मुख्य सचिव बहुउद्देशीय परियोजना एवं ऊर्जा हिमाचल प्रदेश राम सुभग सिंह की अध्यक्षता में एक बैठक का आयोजन किया गया। बैठक में रेणुका डैम से जुड़े सभी विभागों ने अपनी अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की। दूसरी ओर विशेष मुख्य सचिव राम सुभग सिंह ने संबंधित विभागों के अधिकारियों को जल्द से जल्द रेणुका डैम का कार्य शुरू करने को लेकर आवश्यक दिशा निर्देश जारी किए हैं। हिमाचल में पाँच दिनों तक मौसम खराब रहने का पूर्वानुमान। हिमाचल प्रदेश में मौसम करवट बदलने वाला है। प्रदेश में पाँच दिनों तक मौसम खराब रहने का पूर्वानुमान है। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला के अनुसार प्रदेश में सात जनवरी से बारिश बर्फबारी की संभावना है। बारह जनवरी तक मौसम खराब बना रह सकता है। मौसम विभाग ने आज चंबा, लाहौल स्पीति की ऊंचाई वाले भागों में हल्की बर्फबारी, जबकि ऊना, हमीरपुर, बिलासपुर, मंडी व कुल्लू में बारिश की संभावना जताई है।